मन्जिले हो चाही जितने पर राह सब की एक डॉक्टर सीवी रमन युनिवर्सिटी कर्गी रोड कोटा गिलासपुर रमश्कार आप देख रहे हैं मीडिया 24 न्यूज और मैं हूँ आपके साथ भूपे श्टांडिया रमतरी जीले के मगलोट ब्लॉक में दिल को दहला देने वाला मामला सामने आया है जहां एक कल्योगी पुतर ने अपने ही पिता का कुदाल से मार कर हत्या कर दिया है पुलिस सुत्रों से मिली जानकारी के अनुसार घटना ग्राम अमली डिका है मृतक का नाम चंदूलाल निसाद और आरोपी पुत्र रोशन निसाद 25 वर्स बताया जा रहा है घटना के बाद पिता चंदू निशाद को घायल अवस्था में साबुदाइक स्वात सेकेंदर मगलोर दे जाया जा रहा था जहां रास्ते में पिता की मौत हो गई वहीं आरोपी पुत्र घटना के तूरंत बार फरार हो गया था जिनको मगलोर पुली ज़्वारा पकड़ कर आगे की कारेवाही की जा रही है वहीं घटना कारण अग्याद बताया जा रहा है इस संबन्द में A.S.P. मनिशा ठाकूर ने बताये आरोपी पुत्र का मानसिक इस्थिती ठीक नहीं था आरोपी को हिरासत में लेकर मामला पंजी बद्दकर विवेचना की जा रही है ग्राम अमली ती ठाना मगर लोट की घटना है जिसमें पुत्र रोशन निशाद अपने ही पिता चंदो निशाद को सिर्पर फावडे से लगाता तीन प्रहार किया था और इलाज के लिए उन्हें तुरंत अस्पताल दी ले जाया गया था और इस दोरान उनके मृत्जी हो गए इस पर से ठाना मगर लोग में अपरात तंजीपत करके इसे विवेचना में लिया गया अभी तक कोई स्पष्ट जानकारी नहीं मिल पा रही है जैसा कि बताया जा रहा है कि पुत्र की मानसिक स्थिती भी बहुत अच्छी नहीं थी और सिर्फ वो खेत में जा रहा हूं काम करने की बात को लेकर इनमी में अकसी बात हुई थी और इसी आधार के उसमें प्रहार किया था आरूपी को हिरासत में लिया गया है और अभील कर रही की जा रही